Welcome back to my YouTube channel once again. आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो ही है under root of five whole under root of five five under root of five is equal to one hundred twenty five power of x. ये है हमारा क्वेश्चन। तो इसको सॉल्व करेंगे हम। सोल्यूशन में क्या लिखेंगे, फर्स्ट फर्स्ट हम गिवन लिखेंगे। गिवन हमारा ये है जो ये क्वेश्चन है, five under root of five under root of five is equal to one two hundred fifteen twenty five x power x. First क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप हमने लिखा गिवन, दूसरे में, दूसरे स्टेप में हम करेंगे इसको स्क्वेयरिंग चढ़ाएंगे both side, squaring both sides we get, squaring both side हम करेंगे दूसरे स्टेप में। तो क्या आएगा फिर अंडर रूट ऑफ फाइव और अंडर रूट ऑफ फाइव और under root of five is equal to one hundred twenty five power x. Square हमने किया बोथ साइड, तो स्क्वायर दोनों साइड लगाएंगे। यहाँ पर क्या होगा, स्क्वायर रूट कैंसिल, यहाँ पर इन दोनों का एक्स और टू, टू का मल्टीप्लाई हो गया, तो यहाँ पर क्या बच गया फिर five under root of five under root of five is equal to one hundred twenty five into two x, power two x आएगा, क्या पावर टू एक्स, क्योंकि इनका मल्टीप्लाई होगा। अब फिर से हम क्या करेंगे, स्क्वायरिंग करेंगे, फिर से स्क्वायरिंग, स्क्वायरिंग अगेन करेंगे बोथ साइड्स, we get, दोनों साइड स्क्वायरिंग करेंगे, क्या आएगा five under root of five under root of five whole squaring is equal to one twenty five power two x आएगा, और स्क्वायर इस पर भी लगाएंगे क्योंकि हमने स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे। अब जो ये स्क्वायर है ये इस पर भी है और इन पर भी, तो हम अलग करें देंगे स्क्वायर दोनों को, तो क्या आएगा फाइव होल पावर टू और फिर यहाँ पर अलग आएगा फिर five under root of five whole square is equal to, यहाँ पर भी मल्टीप्लाई होगा फिर पावर उसका one twenty five power four power x, four into x, ये पावर है क्योंकि यहाँ पर हमने मल्टीप्लाई किया इनको। यहाँ पर क्या होगा फिर स्क्वायर रूट कैंसिल, तो क्या आएगा यहाँ पर square five into five twenty five के बराबर है, मल्टीप्लाइड बाय फाइव है क्योंकि ये है, इसका रूट हमने ख़त्म किया, अंडर रूट ऑफ फाइव है is equal to one twenty five है पावर फोर एक्स। अब क्या करेंगे, इसको पहले मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव वो किसके बराबर है, वो है 125 के बराबर। जब हमने इन दोनों का मल्टीप्लाई किया, अंडर रूट ऑफ 5 है is equal to 125 power the x power four x. अब क्या करेंगे, अब बोथ साइड करेंगे हम divide 125, both sides by, both sides dividing, dividing by किससे, 125 से। तो बोथ साइड हम करेंगे डिवाइडिंग 125, तो क्या आएगा 125 under root of 5 divided by 125 is equal to 125 और power four x divide by 125। यहाँ पर क्या कैंसिल आउट हो जाएगा ये और ये, और यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ से बच गया one hundred under root of five is equal to, यहाँ पर अगर हम देखेंगे इसका पावर भी 1 है, दोनों का बेस सेम है। अगर हम ऊपर लाएंगे पावर को माइनस बन जाता है, जो भी नीचे का डिनोमिनेटर में जो भी पावर होता है उसको हम जब ऊपर लाएंगे तो उसको नेगेटिव फॉर्म में, अगर वो पॉजिटिव होगा यहाँ पर पॉजिटिव फॉर्म में तो ऊपर नेगेटिव फॉर्म में बन जाएगा उनका पावर, अगर यहाँ पर नेगेटिव फॉर्म में पावर होगा तो ऊपर से वो पॉजिटिव फॉर्म में बनेंगे। तो अगर यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर हम देखेंगे a power m divide by a power n, जब इसको हम ऊपर लाते हैं पावर को बन जाता है a power m minus n, इनके सब जब पॉजिटिव होगा नीचे का पावर, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा फिर 125, पावर क्या है फोर एक्स माइनस में क्या आएगा इसका पावर 1, क्योंकि ये हमने ऊपर लाया 125 पावर 1 है तो पावर इसका मल्टीप्लाई, क्योंकि यहाँ पर भी हमने लिखा ये जब डिनोमिनेटर में सेम बेस होता है पावर जब हम ऊपर लाते हैं इसको नेगेटिव में, नेगेटिव फॉर्म में लिखते हैं हम पावर के, तो यहाँ पर क्या बनेगा नेगेटिव माइनस वन, ये बच गया under root of five is equal one hundred twenty five power four x minus one, ये बच गया हमारा अब इक्वेशन में। तो अब फिर से करेंगे क्या, जो ये स्क्वायरिंग करेंगे फिर से, स्क्वायरिंग करेंगे फिर से, अगेन स्क्वायरिंग करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो क्या आएगा under root of five whole square is equal to one hundred twenty five power four x minus one है और स्क्वायर भी किया हमने पावर स्क्वायर। अब क्या स्क्वायर है रूट यहाँ पर कैंसिल, 5 बच गया। यहाँ पर क्या होगा, इन पावर्स को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, इन पावर को क्या आएगा फिर 125 मल्टीप्लाई ऑफ 2 फोर एक्स माइनस वन, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे 2, क्योंकि पावर ये भी था ये भी है पावर, उनको फिर मल्टीप्लाई होगा इन दोनों का, क्या आएगा फिर five under root of one hundred twenty five power eight x, क्योंकि टू फोर ज़ार एट एक्स माइनस टू, Eight x minus two. अब अगर फाइव है यहाँ पर, यहाँ पर भी हम फाइव बना सकते हैं ना, क्योंकि इसका जब हम स्क्वायर में क्यूब में बनाएंगे तो वो भी फाइव के बराबर आएगा। क्या लिखेंगे, five is equal to power form में लाएंगे इस ट्वेंटी फाइव को भी, five power cube, whole cube है अपना, होल पावर है x, eight x minus two, ये अपना है इसका। तो हमने five two hundred one hundred twenty five को किस में लिखा, फाइव फाइव द पावर थ्री। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे इससे, five is equal to five three eight ज़ार twenty four, twenty four x minus three two ज़ार सिक्स। अब क्या दोनों का बेस सेम हो गया तो पावर्स को कंपेयरिंग करते हैं, ये भी केस है एक। क्या लिखेंगे फिर, जब बेस इक्वेशन में सेम होता है दोनों का तो पावर्स को हम कंपेयरिंग करते हैं, तो फिर क्या लिखेंगे फिर four twenty four x minus six is equal to one, क्योंकि इस साइड में क्या है वन, यहाँ पर ये माइनस इसको प्लस में बनाएंगे उस साइड में क्या लिखेंगे फिर वन प्लस सिक्स, क्योंकि ये यहाँ माइनस था, यहाँ पर क्या है पॉजिटिव बन जाएगा। Two four x twenty four x is equal to seven और x is equal to seven by twenty four. ये था हमारा आंसर एक्स का वैल्यू। ये हमने सॉल्व किया क्वेश्चन, एक्स का वैल्यू क्या निकला सेवन बाई ट्वेंटी फोर।